जी हां, नमस्कार साथियों, एक और बड़ी खबर बीकानेर जिले से मिल रही है। जिले के अंबेडकर सर्किल एरिया में किराए की दुकान खाली कराने के विवाद को लेकर जांच पड़ताल में अब कई चौंकाने वाले तथ्य सामने आ रहे हैं। दरअसल इस बीच सोमवार शाम तेजस्वी गहलोत नाम के युवक को पाँच से छह युवकों ने प्रताड़ित करने के चलते बड़ा मामला सामने आया था। वहीं फायर करने के दौरान इस वारदात को अंजाम भी दिया गया। मामले की जांच में सामने आ रहा है कि बीकानेर में अंबेडकर सर्किल काफी व्यस्त एरिया है, वहां पर इस वारदात को अंजाम दिया। दरअसल चौंकाने वाले तथ्य सामने आ रहे हैं कि अंबेडकर सर्किल पर स्थित रेलवे ग्राउंड पर इन दिनों माली समाज की क्रिकेट प्रतियोगिता चल रही थी। वहीं पर पहले से ही आ गए थे चार से पांच युवक और मैच खत्म होने का इंतजार कर रहे थे। जैसे ही तेजस्वी बाहर आया और उसे पकड़ लिया, इसी के चलते इस वारदात को अंजाम दिया। वहीं मामले की जांच में इससे प्रतीत होता है कि पांच से छह युवकों ने पहले ही साजिश रच रखी थी। वहीं पुलिस ने मौके पर पहुंचने के बाद आसपास के सीसीटीवी कैमरे भी खंगाल रही है। वहीं इस बीच आज बड़ी संख्या में लोग दाऊजी मंदिर रोड पर पहुंचे और दुकान बंद कराने पहुंचे। वहां पर इस बीच काफी पथराबाजी देखने को मिली और इस बीच काफी संख्या में पुलिस बल भी तैनात की गई। काफी माहौल तनावपूर्ण हो गया, पुलिस प्रशासन तैनात रही। सो दोस्तों, आपको बता दें कि इस मामले के चलते उधार मामला बढ़ते देख संभागीय आयुक्त नीरज पवन, आईजी प्रफुल्ल कुमार, एसपी योगेश यादव कोटगेट थाने पहुंचे। यह मामले के लिए दोनों पक्षों से वार्ता की गई और मामले की जांच पड़ताल की जा रही है। सो दोस्तों, प्रदेश भर की तमाम खबरों के लिए बने रहिए चैनल से। अगर आप चैनल से नए जुड़े हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों।